कभी कभी AdSense की पिन को वेरीफाई करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और अगर आप अनलकी रहे तो ये पिन कभी आपके पास आएगी ही नहीं। AdSense की पिन को वेरीफाई करने के लिए हमारे पास चार महीने का टाइम होता है और उसके बाद हमारे YouTube चैनल की एड्स जो है वो बंद हो जाती है। तो किस तरह से आप पिन को वेरीफाई कर सकते हैं, आप इस वीडियो में देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरा नाम है sheza और आप देख रहे हैं technical sheza चैनल। आप AdSense के पिन के लिए तीन बार रिक्वेस्ट कर सकते हैं, हर तीन हफ्ते में एक बार। लेकिन जस्ट इन केस अगर आपको पिन मिलती ही नहीं है तो आप एक छोटा सा फॉर्म फिल करके दो मिनट के अंदर अपना AdSense जो है उसको वेरीफाई करवा सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपकी ये कन्फ्यूजन भी दूर कर दूँ, अगर आपने एक बार पिन को भेज दिया है और आप दोबारा जो है रिसेंट पिन के ऊपर क्लिक करते हैं और आपकी पहली पिन आ जाती है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो हर बार आपको सेम पिन ही भेजने वाले हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप गलत पिन जो है उसके अंदर ऐड कर दो। उसके लिए आप आई बटन के ऊपर एक वीडियो है उसको क्लिक करके देख सकते हो। पिन वेरिफिकेशन के लिए सबसे पहले आपको AdSense के अंदर आना होगा। AdSense के अंदर आके आप नीचे वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करें। जैसे आप वेरीफाई के बटन पे क्लिक करेंगे आपके पास ये वाला पेज जो है वो ओपन हो जाएगा। जैसे ये पेज ओपन होगा तो आपने नीचे जो है लिखा हुआ नज़र आ रहा है रिसेंट पिन। अगर आपने तीन दफ़ा इसके ऊपर क्लिक नहीं किया है तो एक और दफ़ा क्लिक करें और तब तक वेट करें जब तक आपकी थ्री टर्न्स जो है वो कंप्लीट नहीं हो जाती है। अब इस पेज के ऊपर चले जाएं, यहाँ पर आपको लिखा हुआ नज़र आएगा लर्न मोर। यहाँ पर आपने आके इसको क्लिक करना है और ये वाला पेज आपके सामने शो हो जाएगा। जैसे ये पेज शो होता है आपने सबसे नीचे चले जाना है और यहाँ पर आपको लिखा हुआ नज़र आएगा पिन ट्रबल शूटर। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो वो कुछ सवाल आपसे पूछेंगे। सबसे पहला सवाल ये है कि क्या यही आपका जीमेल है, तो आपने इसके ऊपर येस क्लिक कर देना है अगर यही आपका सेम चैनल वाला जीमेल है, जीमेल चेंज नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसके बाद आपको ये ये पूछेंगे कि क्या आपको फ़िज़िकल पिन यानी कि कोई डाकिया आपके घर पिन देकर गया है, तो यहाँ पर आपने नो के ऊपर क्लिक कर देना है। अच्छा, यहाँ पर आगे जो आपके पास पेज खुलेगा यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट फॉर्म, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और अब वो फॉर्म आपके सामने आएगा जो कि आपने फिल करना है। इसके नेम की जगह ध्यान से आपने ये वाला नेम फिल करना है जो कि आपके आईडी कार्ड के ऊपर है। उसकी स्पेलिंग अच्छे से देख लेना है और अपने चैनल का या कोई और नेम फिल नहीं करना। जो AdSense के ऊपर आईडी कार्ड है वही सेम आईडी कार्ड वाला नेम आपने इसके अंदर फिल करना है। उसके बाद जो है आपका मेल ऑलरेडी फिल होगा और यहाँ पर आके आपने AdSense की पब्लिशर आईडी ओपन करनी है। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ कि AdSense की पब्लिशर आईडी कहाँ पर होती है। इसके लिए आपने अपना AdSense ओपन करना है और AdSense ओपन करने के बाद नीचे आपको शो हो रहा होगा अकाउंट।
अकाउंट में आकर आपने अकाउंट इन्फो में चले जाना है और सबसे ऊपर आपकी पब्लिशर आईडी लिखी होगी। आपने इसको एज इट इज़ ऐसे ही कॉपी कर लेना है और इसको फॉर्म के अंदर फिल कर देना है। उसके बाद सबसे नीचे आपने आके चूज़ फाइल में जाना है और यहाँ पर अपना आईडी कार्ड जिस पर फ्रंट साइड की पिक्चर को आपने एडिट करके एक ही तस्वीर बनाना है और इसको youtube वालों को सेंड कर देना है, या फिर आपके पास फ्रंट और बैक दोनों को सेंड करने का भी ऑप्शन है। लेकिन ध्यान रहे कि आईडी कार्ड के ऊपर कुछ लगा नहीं होना चाहिए, आईडी कार्ड की पिक्चर ब्लर नहीं होनी चाहिए और ये आपको साफ-साफ नज़र आना चाहिए। एक बार जब आप आईडी कार्ड भेज दोगे तो बस आपने इसको सबमिट करवा देना है। यहाँ पर मैंने ये चेक कर लिया था कि कोई और मज़ीद आपको चीज़ या डिटेल देने की तो ज़रूरत नहीं है, तो नहीं, यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ आपने अपना आईडी कार्ड ही ऐड करना है और कुछ भी आपने एडिशनल ऐड नहीं करना है। एक बार जब आप इसको सबमिट करवा दोगे तो सेम डे के ऊपर आपको रिसीव हो जाएगा आपका जीमेल, जिसके अंदर वो आपको वेरीफाई कर देंगे, वो भी विदाउट पिन। मुझे ये ठीक दो मिनट के अंदर अंदर मेल रिसीव हो गया था कि मेरा जो है अकाउंट वो वेरीफाई हो चुका हुआ है और अब मैं अपनी पेमेंट जो है वो रिसीव कर सकती हूँ। और ये ध्यान रहे कि आपको महीने की बाईस से छब्बीस के दरमियान ही आपकी पेमेंट बैंक अकाउंट के अंदर जाती है, तो आपको उन्हीं डेज़ में ये पेमेंट रिसीव हो जाएगी। और अब थोड़ी सी बात करते हैं मेरी। मैंने इतने टाइम तक वीडियो इसलिए नहीं बनाई क्योंकि एक तो मैं कुछ अरसे से बीमार थी, अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और उसके अलावा हम लोग नए घर में शिफ्ट हुए हैं जिसका व्लॉग आपको जल्द अज़ जल्द मिल जाएगा और फिर आप ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपना घर जो है वो किस तरह का है। तो इसके साथ अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।